देश भर के लाखों Defence पेंशनर, family pensioner और डिपेंडेंट्स का हमारे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो में आपको ऐसी जानकारी देने वाला हूं जिसमें रिसेंटली इनिशिएटिव हुए हैं, हाल ही में नवाचार हुए हैं, कैंटीन को लेकर जो CSD बेनिफिशरी जो हैं उनको लेकर जो बदलाव हुए हैं, आपको एक्स्ट्रा क्या-क्या फ़ायदे मिलने वाले हैं वह आपको इस वीडियो में बताऊंगा। बहुत सारे बिंदु हैं, इसलिए आप वीडियो को ध्यान से और पूरा देखें और इनका आप फ़ायदा उठाएं, क्योंकि ये बदलाव जो आपके लिए ही किए गए हैं, इनका आप फ़ायदा उठा सकते हैं। वीडियो को ध्यान से देखने के बाद में अगर आपको लगता है कि जानकारी अच्छी है तो इस वीडियो को एक लाइक कर देवें और साथ ही कम से कम एक ग्रुप में भी इसको शेयर कर देवें। चलिए शुरुआत करते हैं, बिना कोई समय ख़राब किए पहले बिंदु पे चलते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं रिसेंटली इनिशिएटिव जो है, ये इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन जो है रिसेंटली इनिशिएटिव को लेकर, ये आप देखेंगे। पहला है वेटरन फ्रेंडली इनिशिएटिव। तो वेटरन फ्रेंडली इनिशिएटिव में सबसे पहले आपको यहाँ पे ए बिंदु दिया गया है जिसमें कहा गया है कि purchase of grocery grocery and liquor from any URC. ये आपको पहले से पता चल गया होगा, इसके बारे में बहुत सारे वीडियोज आ चुके हैं कि जो सारे के सारे जो CSD बेनिफिशरी जो हैं, जो कैंटीन उपभोक्ता हैं, वे अपने कार्ड से किसी भी कैंटीन से लिक्विड खरीद सकते हैं, ग्रोसरी खरीद सकते हैं। लिक्विड और ग्रोसरी ग्रोसरी है ये आप किसी भी कैंटीन कार्ड से, किसी भी कैंटीन से अब अपने कैंटीन कार्ड के माध्यम से खरीद सकते हैं। बस आपके पास कैंटीन कार्ड होना चाहिए। उसके बाद में दूसरा बिंदु जो है ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें आपको यहाँ पे एक सुविधा दी गई है कि जितने भी सारे कैंटीन धारक हैं, कैंटीन कार्ड धारक हैं, जितने भी CSD बेनिफिशरीज जो हैं, वो अपने कार्ड से दो महीने का एडवांस कोटा है वो एक साथ खरीद सकते हैं एक महीने में। यानी एक महीने में ही आप दो महीने का कोटा खरीद सकते हैं। दो महीने का जो ग्रोसरी का जो कोटा है उसका सामान आप एक महीने में एक साथ में खरीद सकेंगे। ये आपको सुविधा दी गई है। अगला यहाँ पे दिया गया है बिंदु सी के अंदर देखेंगे तो annual renewal of CSD smart card जो है, यानी आपके पास जो CSD का स्मार्ट कार्ड है उसको हर साल एनुअल रिन्यूअल करवाना पड़ता था, वार्षिक तौर पे उसका नवीनीकरण करवाना पड़ता था। अब उसको लेकर कहा गया है कि सारे जो ईएसएम हैं, Defence सिविलियन हैं या डिपेंडेंट्स हैं, उनके जो CSD स्मार्ट कार्ड है उसको वार्षिक तौर पे अब नहीं करवाना पड़ेगा रिन्यूअल, उसको डिसकंटिन्यू कर दिया गया है। अब अगला दिया गया है simplification of card application procedure. मतलब कार्ड एप्लीकेशन के लिए जब आप पहले अप्लाई करते थे तो एक लंबी चौड़ी प्रोसेस थी, उसको अब सिंपली कर दिया गया है, सरलीकरण उसका कर दिया गया है।
इसके लिए आपको सीएसडी स्मार्ट कार्ड के लिए एप्लीकेशन है, ये सिंपली एक एप्लीकेशन लिखनी होगी सादे कागज़ पे, सेल्फ सर्टिफाई करनी होगी उसको, और उसके काउंटर साइन करवाने होंगे, जो ऑफिसर जो हैं कैंटीन के उनके काउंटर साइन करवाने होंगे। उसके साथ में आपको एक कॉपी पीपीओ की और डिस्चार्ज बुक की कॉपी है, इन दोनों में से एक आपको कॉपी लगानी होगी और उसके बाद में आपको ये सबमिट कर देनी होगी। बस ये आपको सिंपलीकरण जिसका किया गया है, सरलीकरण किया गया है, ये इसका सिंपलीकरण हो गया है। अगला यहाँ पे कहा गया है कि जितने भी वार विडोज जो हैं या जो एनओकी ऑफ बैटल कैजुअलिटी जो हैं, इनके जो सीएसडी स्मार्ट कार्ड हैं उनके लिए जो पहले फ़ीस देनी होती थी, अब वो फ़ीस नहीं देनी होगी। इनका जो सीएसडी स्मार्ट कार्ड है ये बिल्कुल फ्री में बनने वाला है। ये तो हुई जो आपके वेटरन फ्रेंडली इनिशिएटिव हैं। अब आपको अगर एएफडी आइटम परचेज करने हैं तो उनको लेकर यहाँ पे गाइडलाइन आई है। पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए कि एएफडी आइटम का मतलब क्या होता है। चलिए बता देता हूँ आपको एएफडी आइटम क्या होते हैं। ये आपके सामने पीआईबी की वेबसाइट है, यहाँ पे बताया गया है कि एएफडी का फुल फॉर्म होता है अगेंस्ट फर्म डिमांड, और इसके अंदर कुछ बड़े आइटम होते हैं जैसे कि कार है, मोटरसाइकिल है, स्कूटर है, टीवी है, फ्रिज है। इस तरह के जो आइटम होते हैं इलेक्ट्रॉनिक आइटम या फिर फोर व्हीलर टू व्हीलर, इन्हें एएफडी आइटम कहते हैं। और आप अगर एएफडी आइटम परचेज करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको ये पोर्टल है A F D dot C S D India dot G O V dot in, इस पोर्टल पे आपको जाना है। अपनी जो कार्ड है, कैंटीन कार्ड है, सी एस डी कार्ड है, उसके माध्यम से आपको अपनी लॉगिन आईडी बनानी है और उसके बाद में आपको यहाँ पे कार्ड जो आपको आइटम परचेज करना है उस आइटम के लिए आपको अप्लाई कर देना है। ट्रांसपोर्ट प्रोसेस है सारी, इसमें आपको प्रोसेस पूरी कर देनी है। उसके बाद में आपको यहाँ पे एक ज़रूरी बात ये कही गई है कि किसी भी मिडल मैन जो है, किसी भी बीच का मध्यस्थता करने वाला आदमी है, कहने का मतलब सीधी सीधी बात है कि कोई दलाल हो तो उससे आप बच के रहें। उसको किसी भी तरह का आपको मनी जो है उसके लिए आपको कोई बोले रजिस्ट्रेशन के लिए कोई पैसे के लिए डिमांड करे तो वह आप उसको नहीं करें। आप खुद यहाँ पे अपने जो कार्ड है उसके माध्यम से एएफडी पोर्टल से आप इसको अप्लाई करें। पहले ये होता था कि इसमें लोगों से पैसे ले लिए जाते थे रजिस्ट्रेशन के नाम पे, और अब ये इस चीज़ को बंद कर दिया गया है। आगे यहाँ पे कहा गया है कि परचेज ऑफ फोर व्हीलर जो है, एएफडी आइटम जो फोर व्हीलर है उसके परचेज को लेकर यहाँ पे कहा गया है कि जो लिमिट है परचेज की फोर व्हीलर की, ये बढ़ाई गई गई है, एनहेंस की गई है, वृद्धि की गई है। कैसे वृद्धि की गई है तो आप देखेंगे यहाँ पे कि जो ऑफिसर जो हैं उनके लिए 20 लाख रुपए तक की यहाँ पे लिमिट की गई है, जेसीओ के लिए 10 लाख है और जो अदर रैंक है ओआर जो है उनके 8 लाख रुपए की लिमिट की गई है। खास बात यह है कि अगर आप इलेक्ट्रॉनिक कोई व्हीकल खरीदते हैं, ईवी इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल खरीदते हैं, तो आपकी जो लिमिट है ये एडिशनल 5 लाख रुपए और बढ़ा दी गई है। मतलब ओआर के लिए 13 लाख, जेसीओ के लिए 15 लाख और ऑफिसर के लिए 25 लाख रुपए की ये लिमिट हो जाती है फोर व्हीलर परचेज में।
आगे आपके बिंदु सी जो है, इसमें एफ डी वन आइटम जो है उनके लिए कहा गया है लेस फोर व्हीलर जो है, फोर व्हीलर से कम के जो हैं, तो इसमें यह कहा गया है कि ये आपके जो एफ डी वन आइटम है इनको एक सितंबर 2023 से जो सी एस डी बेनिफिशरी हैं वे दो टीवी खरीद सकेंगे, चार एसी खरीद सकेंगे चार साल के पीरियड में। पहले इस तरह का नहीं था, पहले ऐसा था कि चार साल के पीरियड में एक ही खरीद सकते थे, एक टीवी और एक एसी खरीद सकते थे। अब उसको बढ़ाया गया है, चार साल में आप दो टीवी चार एसी खरीद सकते हैं। उसके बाद में purchase of F D second item जो है, इसमें यह कहा गया है कि आप अपना जो एफ डी जो सेकंड आइटम है ये आप लिक्योर कार्ड से या डिपेंडेंट कार्ड है उससे भी आप खरीद सकते हैं। ये यहाँ पे और अच्छी सुविधा चालू की गई है। C S D smart card जो है आपके पास, तो उसको लेकर कुछ इनिशिएटिव किए गए हैं, आइए वो भी देख लेते हैं। अब बात यह है कि अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो एक लाइक कर दिया करें और कम से कम एक ग्रुप में इसको व्हाट्सएप ग्रुप में या फिर कुटुंब ऐप में जहां भी आप हैं जुड़े हुए वहां इसको एक शेयर कर दें और वीडियो को लाइक करने के साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान पर क्लिक कर दें। अब ये C S D smart card के लिए यहाँ पे इनिशिएटिव में पहला दिया गया है online portal for C S D smart card. इसमें यह कहा गया है कि आपको अगर C S D smart card आपको अप्लाई करना है तो इसके लिए ऑनलाइन प्रोसेस शुरू कर दी गई है। ये उनके लिए है जिनके पास पहले से जो existing C S D smart card है वे नया कार्ड प्राप्त करना चाहते हैं न्यू कार्ड के लिए, तो इसके लिए ये वेब पोर्टल है। इस वेब पोर्टल पे आपको जाना होगा। आपके घर पे, आपके घर के एड्रेस पे सात से पंद्रह दिनों के अंदर अंदर C S D smart card जो नया कार्ड जो है ये पहुंच जाएगा। दूसरा, आपके पास अगर मान लो कार्ड आ जाता है उसके बाद की प्रोसेस ये है कि उसका एक्टिवेशन करवाना होता है। इसके लिए पहले आपको पेरेंट कैंटीन में जाना होता था, अब ये कहा गया है कि आप किसी भी एनी कैंटीन से आप उसको एक्टिवेशन करवा सकते हैं, किसी भी कैंटीन से एक्टिवेशन करवा सकेंगे। आगे दिया गया है ऑफिसर कैडेट जो हैं उनके लिए कहा गया है कि पर्सनलाइज्ड सीएसडी स्मार्ट कार्ड है ये जारी किए जाएंगे, जिनकी लिमिट जो है ग्रोसरी की पाँच हज़ार रुपये पर मंथ और एएफडी सेकंड के लिए बीस हज़ार रुपये पर ईयर यहाँ पे रखी गई है। अग्निवीर हैं या फिर स्टूडेंट हैं सैनिक या मिलिट्री स्कूल के, उनके लिए भी यहाँ पे साढ़े तीन हज़ार रुपये पर मंथ का जो ग्रोसरी है वे खरीद सकेंगे अपने स्टील कार्ड के माध्यम से। न्यूली कमीशन ऑफिसर जो हैं या अग्निवीर हैं उनके लिए ग्रोसरी और लिक्विड कार्ड जो है ये जो यहाँ पे उनकी ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद में उनको जारी किए जाएंगे। ये कुछ बिंदु हैं आपके नीचे आप देख रहे हैं, ये यूआरसी के लिए है, आपके इतने काम के नहीं है, लेकिन इनको आप देखेंगे तो आपको और भी अच्छा लगेगा।
ये आप देख सकते हैं कि प्रोविजनल डिमांड जो है, इसमें यह है कि आप अगर कोई आइटम मंगवाना चाहते हैं, कैंटीन से लेना चाहते हैं, अगर वो नहीं है तो आप अपने कैंटीन ऑफिसर जो है उनसे संपर्क करके उनकी डिमांड के अंदर उनको लिखवा दीजिए। प्रोविजनल डिमांड जो है उसके माध्यम से वो आपके लिए आइटम मंगवा सकेंगे। एनुअल टर्न ओवर लिमिट जो है ये 75% उनकी बढ़ा दी गई है। अब वे ज़्यादा सामान परचेज करेंगे और ज़्यादा जो यहाँ पे कैंटीन कार्ड धारक जो आते हैं उनको ज़्यादा यहाँ पे सामान मिलेगा और उनको खाली हाथ नहीं लौटना पड़ेगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान पर क्लिक करें, एक ग्रुप में शेयर करें। फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।